अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सोहेब, हाजिर हूँ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज मैं आप लोगों के लिए एक पाँच मरले का बहुत ही खूबसूरत नक्शा लेकर हाजिर हुआ हूँ। पाँच मरला पच्चीस पैंतालीस का ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और ममटी का प्लान है ये। आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, बहुत ही खूबसूरत नक्शा है। अगर आप लोग इस नक्शे के मुताबिक अपना घर बनाएंगे तो आप लोगों का घर काफ़ी खुला डुला बनेगा और बहुत ही ज़बरदस्त प्लान है। तो चलें ग्राउंड फ्लोर से स्टार्ट करते हैं और नक्श नक्शा मुकम्मल आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले ये है जी पॉर्च, 12 फीट 9 इंच बाय 16 फीट 9 इंच का काफ़ी खुला पॉर्च है, जिसमें आप लोग अपनी बड़ी गा, गाड़ी आसानी के साथ खड़ी कर सकते हैं। पॉर्च से आप लोगों की स्टेज जा रही है आप लोगों के फर्स्ट फ्लोर के ऊपर, जो कि यहाँ पे आप लोगों के फर्स्ट फ्लोर पे यहाँ से यहाँ तक ख़त्म होंगी। तो पॉर्च से आप लोगों की ये मेन एंट्रेंस है और ड्राइंग रूम का दरवाज़ा भी पॉर्च से भी दिया गया ताकि मेहमान वगैरह आप लोग पॉर्च से अपने इधर एंटर कर सकें। इसके अलावा ये पाउडर रूम भी दिया गया है, आप ड्राइंग रूम से इसको पाउडर रूम को अटैच भी कर सकते हैं। अगर आप लोग इसको पॉर्च में सेपरेट रखना चाहें तो सेपरेट भी रख सकते हैं। मेन एंट्रेंस से ये आप लोग टीवी लाउंज में एंटर हो जाते हैं। टीवी लाउंज का जो साइज़ है पंद्रह फीट बाय दस इंच बाय पंद्रह फीट दस इंच बाय बारह फीट, काफ़ी खुला टीवी लाउंज है। टीवी लाउंज के साथ ही किचन है। किचन को आप लोग ओपन भी रख सकते हैं। सात फीट तीन इंच बाय नौ फीट छः इंच का किचन है। नीचे भी दो बेडरूम्स हैं ग्राउंड फ्लोर पे भी, और इसी तरह फर्स्ट फ्लोर पे भी दो बेडरूम्स हैं। ग्राउंड फ्लोर के जो बेडरूम्स का साइज़ है ग्यारह फीट चार इंच बाय साढ़े ग्यारह फीट, ग्यारह फीट नौ इंच बाय साढ़े ग्यारह फीट। ये वाली दीवार आप लोगों की चार इंच की आएगी। ये बेडरूम्स की दीवारें जो आप लोगों की है ये नौ इंच की, इसी तरह ये किचन की दीवार भी आप लोगों की चार इंच की। दोनों बेडरूम्स के साथ पीछे अटैच वाशरूम है, साढ़े सात फीट बाय पाँच फीट का, साढ़े सात फीट फीट बाय पाँच फीट का। और ये ओपन पैशियो साढ़े आठ फीट बाय पाँच फीट का, यहाँ पे आप लोग अपना वॉशिंग एरिया रखेंगे। इसके बाद जी आप लोगों का जो फर्स्ट फ्लोर आ जाता है, यहाँ से आप लोगों की स्टेज स्पॉट से स्टार्ट होंगी और यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगी। फर्स्ट फ्लोर पे ये आप लोगों का सारा लॉबी का एरिया है। ये मेन एंट्रेंस है। मेन एंट्रेंस से आप टीवी लाउंज में एंटर होते हैं। सेम नीचे वाला नक्शा। किचन को आप लोग ओपन रखना चाहें ओपन भी रख सकते हैं। सेम साढ़े तीन फीट सात फीट तीन इंच बाय साढ़े नौ फीट का आप लोगों का किचन। ऊपर भी दो बेडरूम्स। बेडरूम्स का साइज़ काफ़ी खुला है, आप लोग आसानी के साथ इसमें बेड लगा सकते हैं, अपनी अलमारी भी बना सकते हैं। ये आप लोगों की अलमारी, ये भी अलमारी। ग्राउंड फ्लोर में अगर आप लोगों का जो किचन की अलमारी आएगी वो ये आप देख सकते हैं, ये अलमारी की है जो कि पॉर्च में खुल रही है, तो आप लोगों का आसानी के साथ यहाँ पे जो हवा वगैरह वो क्रॉस होगी।
किचन की। तो इसके बाद ये आप लोगों का फर्स्ट फ्लोर, दोनों अटैच वाशरूम। इसी तरह ये फ्रंट पे ड्राइंग रूम है। इस ड्राइंग रूम के ऊपर ड्राइंग रूम भी है फर्स्ट फ्लोर पे। इसको आप लोग एज ए बेड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे दरवाज़ा लगा के इसको बंद कर दें, एज ए बेड यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ क्योंकि ये अटैच वाशरूम है, पाँच फीट बाय सात फीट का ज़बरदस्त वाशरूम है, आप इसको एज ए बेड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आप लोगों की यहाँ से स्टेयर्स जा जा रही हैं आपके सेकंड फ्लोर के ऊपर, यानी कि आपकी छत के ऊपर ममटी में। यहाँ से आप लोगों की स्टेयर्स स्टार्ट हुई और यहाँ पे ख़त्म होगी। ये आप देख सकते हैं, ये अभी हम ममटी वाले फ्लोर पे आ आ चुके हैं। ये ममटी है जो कि बारह फीट नौ इंच बाय आठ फीट की ममटी है। तो यहाँ पे आप लोग अपना एक और बेड बनाना चाहें बेड बना सकते हैं। यहाँ पे अटैच वाशरूम देख सकते हैं सर्वेंट क्वार्टर के लिए। अगर आप लोग इसी तरह खुली डुली छत रखना चाहते हैं तो आप इसको छत के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये पाँच मरला पच्चीस पैंतालीस बहुत ही ज़बरदस्त मैप है। अगर आप लोग इस मैप के मुताबिक अगर अपना घर बनाएंगे तो आप लोगों का घर काफ़ी खुला डुला बनेगा और बहुत ही ज़बरदस्त घर बनेगा। अगर किसी को ये नक्शा चाहिए तो मेरे चैनल पे जाके मेरे जो चैनल का बैनर लगा हुआ है उस पर मेरा नंबर है, आप व्हाट्सएप पे टेक्स्ट करके मुझे ये नक्शा मंगवा सकते हैं। मुकम्मल नक्शा अगर भाई किसी ने स्क्रीनशॉट लेना है तो ये अभी मैं यहाँ पे रोक रहा हूँ स्क्रीन, तो आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लग, लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।